दोस्तों, बोर्ड परीक्षा 2024 में आने वाले महत्वपूर्ण jivan parichay में से एक jivan parichay acharya ramchandra shukla का भी है, जो हर साल बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है। तो स्टूडेंट, इस jivan parichay को आप लोग याद करके जरूर जाइएगा। तो चलिए इस jivan parichay को समझ लेते हैं। देखिए, पिछले कुछ वर्षों में जैसे यहाँ पर 18, 19, 20, 21, 22, 23 में लगातार पूछा गया है। तो इस jivan parichay को याद करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस साल गारंटी है 100 में 100% आएगा। jivan parichay हिंदी के प्रतिभा संपन्न समीक्षक साहित्यकार acharya ramchandra shukla का जन्म अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बस्ती जिले के अगोना नामक ग्राम में हुआ था। बहुविकल्पी क्वेश्चन में इस तरह आ सकता है, हिंदी के साहित्यकार कौन थे, तो चार ऑप्शन दे देगा जिसमें से आपको acharya ramchandra shukla पर सही करना होगा। इनके पिता चंद्रबली shukla मिर्जापुर में कानून गो थे। कानून गो का मतलब कानून के रखवाले थे। इनकी माता अत्यंत विदुषी और धार्मिक थी, मतलब इनकी माता को धर्म से लगाव था। तो आपको ये सब एक एक पॉइंट नोट करना होगा, ठीक है। इनकी प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा अपने पिता के पास जिले राठ तहसील में हुई और इन्होंने मिशन स्कूल से दसवीं की शिक्षा प्राप्त की या परीक्षा उत्तीर्ण की। गणित में कमजोर होने के कारण आगे नहीं पढ़ सके। इन्होंने ए एफ, ए एफ मतलब होता है इंटरमीडिएट, की शिक्षा इलाहाबाद से ली थी, किंतु परीक्षा से पूर्व विद्यालय छूट गया। परीक्षा दे ही नहीं पाए, इससे पहले इनका विद्यालय छूट गया। इसके पश्चात इन्होंने मिर्जापुर के न्यायालय में नौकरी आरंभ कर दी। यह नौकरी इनके स्वभाव के अनुकूल नहीं थी, जैसा ये चाहते थे उसके अनुसार इनका नौकरी नहीं था। अतः ये मिर्जापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला के अध्यापक हो गए। अध्यापन का कार्य करते हुए इन्होंने अनेक कहानी, कविता, निबंध, नाटक आदि की रचना की। इनकी विद्वता से प्रभावित होकर इन्हें हिंदी शब्द सागर के संपादन कार्य में सहयोग के लिए श्याम सुंदर दास जी द्वारा काशी नागरी प्रचारिणी सभा में ससम्मान बुलाया गया। इन्होंने 19 वर्ष तक काशी नागरी प्रचारिणी पत्रिका का संपादन भी किया, ठीक है। कुछ समय पश्चात इनकी नियुक्ति काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के प्राध्यापक के रूप में हो गई। एक अध्यापक के रूप में इनका नियुक्ति हो गया।
और श्याम सुंदर दास जी के अवकाश प्राप्त करने के बाद ये हिंदी विभाग के अध्यक्ष हो गए। स्वाभिमानी और गंभीर प्रकृति का हिंदी का यह दिग्गज साहित्यकार 1941 ईस्वी में स्वर्गवासी हो गया। देखिए इनका मृत्यु कब हुआ था? 1941 में। ये आपको सन याद होना चाहिए, जन्म वाला और मृत्यु वाला सन एकदम आपको एक्यूरेट याद होना ही चाहिए। तो इनका मृत्यु 1941 ईस्वी में हो गया था। अब देखिए ये हो गया हमारा जीवन परिचय, लेकिन लास्ट में कहता है जीवन परिचय देते हुए इनकी एक कृतियों का उल्लेख कीजिए, मतलब एक रचना लिखना होता है, तो इनका रचना भी देख लेते हैं। रचनाएं, इन्होंने बहुत सी रचनाएं लिखी हैं। देखिए निबंध में है इनका चिंतामणि, विचार वीथी, आलोचना में है रस मीमांसा, त्रिवेणी, सूरदास। तो आपको किसी एक को लिखना है, जैसे चिंतामणि लिख दिए तो हो गया आपका। तो आप जीवन परिचय देते हुए एक रचना भी लिख देंगे तो आपको पूरा में पूरा नंबर मिलने वाला है। तो उम्मीद करते हैं आपको जीवन परिचय समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।